swasthabharat के आज के अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। कहा जाता है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का वास होता है। आखिर स्वस्थ शरीर तो हम समझते हैं, लेकिन स्वस्थ मन भी क्या आप समझते हैं? बहुत ज़रूरी है कि हमारे पूरे शरीर के साथ-साथ हमारा जो मानसिक स्वास्थ्य है वो भी बेहतर रहे, ठीक रहे, तभी हमारा जीवन सुचारू रूप से चल सकता है। और अगर हमारा मानसिक स्वास्थ्य गड़बड़ाता है या किसी तरह की कोई परेशानी होती है तो बहुत सारी ऐसी समस्याएँ सामने आ जाती हैं जिससे कई मुश्किलात सामने आते हैं। तो आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको बताएँगे कि हमारा मानसिक स्वास्थ्य क्या है, कैसे हम इसे ठीक रख सकते हैं और अगर इसमें कोई परेशानी हो तो कौन-कौन सी परेशानियाँ आ सकती हैं, कैसे हम इन परेशानियों को दूर कर सकते हैं। बहुत सारी बातें हैं इससे संबंधित जो आप ज़रूर जानना चाहेंगे। आपको बता दें, इन सारी जानकारियों के साथ विशेषज्ञ के रूप में आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं निदेशक केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान डॉक्टर वासुदेव दास। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। नमस्कार।
नमस्कार।
आ, सर, आ, बहुत खुशी हुई कि आज हमारे बीच आप आए हैं और लोगों को आप बताने वाले हैं कि कैसे हमारा जो मानसिक स्वास्थ्य है वो सही रहे ताकि हमारा जो जीवन है वो बिल्कुल सुचारू रूप से चलता रहे। सबसे पहले बहुत से लोग सर ये नहीं समझते हैं, ये समझते हैं कि हमारा शरीर ठीक है मतलब हम बिल्कुल सही हैं। मानसिक स्वास्थ्य की जब हम बात करते हैं इसका क्या मतलब होता है?
आप बिल्कुल सही बता रहे हैं कि मानसिक स्वास्थ्य के बारे में जहाँ तक है जागरूकता का बात है वो बहुत कमी है और ख़ास तौर पे हमारे सोसाइटी में इतना स्टिग्मा है इसको लेके जो लोग इसके बारे में चर्चा ही नहीं करना चाहते हैं और इसके वजह से लोग सफ़र करते रहते हैं।
हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म
तो मानसिक स्वास्थ्य है कि जे ये आपका जो साइकोलॉजिकल सोशल वेलबींग का बात करते हैं, मतलब आप खुश हैं, आप अच्छे हैं, आप लोगों से जुड़े हुए हैं, आप लोगों से हट के नहीं हैं, कट के नहीं हैं, अलग नहीं हैं और आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड से हैं, जो आप में जो कार्य करने का उत्साह है वो बरकरार है और आप अधिक से अधिक कार्य कर पा रहे हैं और प्रोडक्टिव रह पा रहे हैं।
हम्म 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 हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो इस इतना अहम भूमिका है, जितना हम लोग शारीरिक स्वास्थ्य पे ध्यान देते हैं उतना ही हमको या उससे ज़्यादा हमको मानसिक स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए।
मैं मतलब हम्म हम्म हम्म। उससे ज़्यादा। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। ये हमारे शरीर के सबसे ऊपर में भी है ये, इसकी स्थिति जो है और इसका यही सब पूरे शरीर को संचालित करता है कह सकते हैं।
लेकिन ये यस यस
तो मन का खुश रहना, स्वस्थ रहना अ, कितना ज़रूरी है ये आपने बहुत अच्छी तरह से बताया है सर।
हम्म हम्म हम्म।
तो अब सवाल ये उठता है कि जब मानसिक स्वास्थ्य की हम बात करते हैं तो इसमें परेशानियाँ कहाँ पर आती हैं, कैसे आती हैं, क्या कारण है?
देखिए इसका बहुत सारे कारण हैं, कोई एक कारण बताना संभव नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
आ, कुछ हद तक होता है कि है कि ये हेरिडिटरी होता है, अगर फैमिली में है तो दूसरे में होने का संभावना ज़्यादा हो जाता है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
और दूसरी बात है अगर किसी को किसी का बचपन अच्छा नहीं बीता, काफ़ी मतलब अच्छा माहौल नहीं मिल पाया, तो वो भी एक कारण कभी बन सकता है।
हाँ, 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 हाँ।
कभी किसी का सर पे चोट लगा उसके वजह से हो सकता है, कभी कोई नशा का आदी हो गया है तो उसका वजह से हो सकता है, किसी का जॉब लॉस हुआ या उसके कारण से, हाँ उसके कारण से हो सकता है।
हाँ। जी, जी, जी। हम्म। हाँ, मतलब तनाव या स्ट्रेट किसी भी कारण से। जी।
किसी को मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में इश्यूज है, तो उसके वजह से हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म।
कोई भी किसी भी तरह का इसमें अगर दरार है तो उसके वजह से लोग अफेक्टेड हो सकते हैं।
बिल्कुल।
तो और आए दिन में दिन पे दिन ये बढ़ते जा रहा है।
हाँ, हाँ।
और ख़ास तौर पे अगर आप देखेंगे उसके पीछे एक ये भी कारण कहा जा रहा है जे हमारा जो सामाजिक जो व्यवस्था था वो धीरे धीरे टूटते जा रहा है।
जी, जी।
जो हम लोगों का पहले जॉइंट फैमिली स्ट्रक्चर हुआ करता था, आज के दिन में सब न्यूक्लियर फैमिली होते जा रहे हैं, बोथ पेरेंट्स वर्किंग होते जा रहे हैं, बच्चे कोई मेड से पाल पोस के बड़े हो रहे हैं।
हम्म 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 हम्म। जी, जी। हम्म।
तो नेचुरली जो पेरेंट्स से मिल सकता है या एक्सटेंडेड फैमिली में जो होता है, आ, हाँ दादा दादी चाचा चाची ये सबसे जो होता है वो नहीं मिल पा रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल, जिस तरह का लालन पालन, शिक्षा दीक्षा जो है, बिल्कुल।
और और एक कारण है कि लोग अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम है तो शेयर करने का कोई व्यक्ति नहीं मिल रहा है उसको, जो किसके पास हम ये हमारा बात को रखें, कौन हमारा बात सुनेगा, कौन हमारा बात समझेगा या कौन हमको सलाह देगा, तो ये सब का भी कमी हो जा रहा है।
हम्म। हाँ। जी। जी, जी, जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इसके वजह से दिन पे दिन ये समस्या बढ़ते जा रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत ही महत्वपूर्ण कारणों का सर आपने ज़िक्र किया है और जो हमारे दर्शक सुन रहे हैं वो यकीनन समझ सकते हैं कि कहाँ-कहाँ पर हम किस तरह की गलतियाँ हमसे हो रही हैं जिसके चलते मानसिक स्वास्थ्य के रोगी जो है वो समाज में बढ़ते जा रहे हैं। आपने शुरुआत में ही कहा सर कि इसको लेकर कुछ मिसकंसेप्शन भी है। अगर हम बात करते हैं मानसिक स्वास्थ्य की तो लोग उसको कुछ दूसरे नज़र से देखने लगते हैं। तो क्या मानसिक स्वास्थ्य में जो परेशानियाँ होती हैं वो जैसे हमारे पूरे शरीर में किसी भी अंग में परेशानी होती है हम उसको इक्वली ले सकते हैं या फिर उसको हम अलग जो नज़रिया होता है इसको देखने का इसके लिए लोगों को क्या आप बताना चाहेंगे सर?
देखिए अगर आप मानसिक बीमारी का बात करें तो मानसिक बीमारी भी आमतौर पे दो तरह का होता है।
हम्म।
एक जिसको हम लोग कॉमन मेंटल डिसऑर्डर या कॉमन मेंटल इलनेस बोलते हैं, जिसमें आपका एंजाइटी आता है, डिप्रेशन आता है, ओसीडी आता है, इस तरह का कुछ बीमारी है।
हाँ। जी। हम्म। जी, जी।
और जो गंभीर मानसिक बीमारी मतलब सीरियस मेंटल इलनेस बोलते हैं, जैसे कि स्किज़ोफ्रेनिया है, बाइपोलर डिसऑर्डर है।
हम्म, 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 हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो क्या होता है मेन जो अंतर हो जाता है दोनों में, जिसको हम लोग इनसाइट बोलते हैं।
अच्छा।
इनसाइट क्या होता है, जे जिसको प्रॉब्लम है वो खुद उसके बारे में अवेयर है कि नहीं।
हाँ।
हाँ, तो जो सीरियस या गंभीर मानसिक बीमारी होता है जैसे स्किज़ोफ्रेनिया, बाइपोलर डिसऑर्डर ये सब है, उसमें क्या होता है लोगों में वो चीज़ खो जाता है।
हम्म। अच्छा।
मतलब जिसको हुआ है वो नहीं समझ सकता है जे हमें कोई प्रॉब्लम है।
उसी को पता नहीं है। जी, जी, जी।
तो ये एक गंभीर समस्या के रूप पे आ जाता है जे उसका निदान या इलाज कराने में।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। मतलब दूसरे को पता लग रहा है, खुद को पता नहीं लगता है।
हाँ, दूसरे को दूसरे तो मतलब काफ़ी अफेक्टेड हो रहा है उसके वजह से, चाहे वो फैमिली हो चाहे समाज सोसाइटी हो, सब लोग अफेक्टेड हो रहे हैं।
काफ़ी अफेक्टेड हो रहे हैं। जी। हम्म, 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 हम्म। जी, जी।
लेकिन जो कॉमन मेंटल डिसऑर्डर है उनमें एंजाइटी डिप्रेशन जिसको होता है उसको एहसास होता है।
हम्म।
तो ये भी कॉमन कोई भी और शारीरिक बीमारी जैसा, जैसे आपको हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, तो आपका शुगर बढ़ जाने से या प्रेशर बढ़ जाने से कुछ ना कुछ लक्षण आपको महसूस होता है, तो ये भी इस तरह से महसूस होता है।
हम्म। हम्म, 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 हम्म। कुछ ना कुछ गड़बड़ियाँ होती हैं, जी। बिल्कुल।
बाकी ये क्या है जे अ, समाज में शारीरिक बीमारी का एक्सेप्टेंस है लेकिन मानसिक बीमारी का एक्सेप्टेंस नहीं है।
हाँ, एक्सेप्टेंस नहीं है, जी।
तो इसको लोग थोड़ा सा काइंड ऑफ अछूत जो बोलते हैं, जो हम लोग इसको हाँ बदल जाता है।
हाँ, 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 हाँ। बिल्कुल, नज़रिया बदल जाता है और उनके साथ बिहेवियर बदल जाता है।
तो हम आए दिन हमको भी ये फेस करना पड़ता है जे डॉक्टर साहब आप बाहर कहीं नहीं बैठते हो, हम हम सीआईपी में या केंद्रीय मानस चिकित्सा संस्थान में आ नहीं सकते हैं।
जी। हाँ, हाँ। नहीं जाएँगे। हम्म, हम्म, हम्म।
बेसिक बात उसमें ये है कि कोई देख लेगा तो क्या सोचेगा, क्या समझेगा, इसको क्या ज़रूरत पड़ा, सीआईपी में क्यों आना पड़ा।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, हाँ, हाँ।
तो इस तरह का चीज़ जो है, और फिर आगे चल के बच्चे का एजुकेशन में दिक्कत होगा, उसका जॉब में दिक्कत होगा, शादी में दिक्कत होगा, तरह तरह का लोगों में लोगों के मन में, हाँ लोगों के मन में ये है।
हाँ, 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 बिल्कुल। कि सीआईपी जाते हैं ये। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल।
और इसी तरह से और एक देखेंगे जो हम हम लोग जो हैं साइकियाट्रिस्ट हैं, तो हम लोगों को मेजोरिटी जिन लोगों को प्राइवेट प्रैक्टिस में करना पड़ता है उनको न्यूरो साइकियाट्रिस्ट लिखना पड़ता है या बोलना पड़ता है, क्योंकि न्यूरो बोल देंगे तो एक्सेप्टेबल है और साइकियाट्रिस्ट बोलेंगे या साइको बोलेंगे तो वो एक्सेप्टेड एक्सेप्टेड नहीं है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, तो वो वो फिर नज़रिया बदल जाता है। जी, जी, बिल्कुल।
तो वही चीज़ अगर ये मानसिक बीमारी को हम लोग नर्व का बीमारी बोल देते हैं, ब्रेन का बीमारी बोल देते हैं, तब लोग एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन इसको मन का बीमारी बोलेंगे तब किसी को एक्सेप्टेंस नहीं होगा।
हाँ, हाँ, हाँ। तब ठीक है। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल, तो कहने की ज़रूरत यही है, लोगों के अंदर ये जागरूकता, ये जानकारी हम इसलिए दे रहे हैं कि अगर कोई किसी भी कारण से सीआईपी जाते हैं या इस तरह के मनोचिकित्सक संस्थान जो भी हैं वहाँ जाते हैं, तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम उनको दूसरे नज़र से देखें।
हाँ, हाँ।
बिल, बिल्कुल इक्वली जैसे हमारे पूरे शरीर में इसका कोई भी बीमारी का असर होता है, वैसे ही इसका भी असर होता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो सर फिर भी जी, जी सर, सर, सर।
एक एक चीज़ मैं इसमें और बताना चाहूँगा, इसको लेके बहुत सारे भ्रांतियाँ या गलतफहमियाँ भी हैं जे ये आ, कोई आपका ऊपर कोई भूत प्रेत सवार हो गया है, या आपने पिछले जन्म में कोई पाप किया था उसका सज़ा मिल रहा है, इस तरह का जो भावनाएं हैं इसकी वजह से भी लोग कतराते हैं, मतलब हाँ बोलने में कतराते हैं और नहीं आते हैं हमारे सामने।
हाँ, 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 जी। हाँ, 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 जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बोलने में, जी, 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 बिल्कुल, बिल्कुल। तो हम तो बार-बार यही अपील करेंगे लोगों से, समाज से कि भाई इस तरह की समस्या है तो उसको बिल्कुल इक्वली देखें, इस तरह से ऐसा ना उसके साथ बर्ताव करें कि फिर उसको छिपाना पड़े। फिर भी सर बहुत से लोग हैं जो अपनी बात बताना चाहते होंगे, जैसे आपने कहा भी कि आज के समय में ऐसा माहौल भी हो गया है हमारे आसपास परिवार में या आसपास में कि लोग बता नहीं पाते हैं कि इनको बताएं अपनी समस्या, बताएंगे तो ऐसा होगा वैसा होगा। तो क्या आपके यहाँ अगर हम सीआईपी की बात करें, कोई अपनी बात रखना चाहता हो, आपसे डिस्कस करना चाहता हो, तो कोई टोल फ्री नंबर आप बता सकते हैं लोगों को, तो यह स्क्रीन पर हम फ्लैश करवाएं?
हाँ, हमारे यहाँ देखिए बहुत सारे सुविधा हम लोग देते हैं। और एक तो है कि अगल-बगल में आसपास में जो भी स्कूल है, कॉलेज है और भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो वहाँ हम लोग अवेयरनेस प्रोग्राम चलाते हैं।
हम्म, हम्म,
तो अगर लोग हमारे पास आने में लोगों को दिक्कत है तो इनफैक्ट लोगों के पास हम जा सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
और हमने ये भी किया कि बहुत सारे जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस है उसके साथ एमओयू भी किया करके रखा है जी, वो लोग फील्ड में काम करते हैं, हम लोग फील्ड में डायरेक्ट नहीं जा पाते हैं, लेकिन उनके द्वारा हम फील्ड तक पहुंच सकते हैं।
हम्म, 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 हम्म। जी। हाँ, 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 बिल्कुल।
तो ये भी कर रहे हैं। और कई सारे हमारे यहाँ एक नेशनल एक टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर है जो हमने बता दिया है, उसको आप फ्लैश कर सकते हैं, स्क्रीन पर फ्लैश, फ्लैश कर सकते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल स्क्रीन पे हमारे वो आते रहेंगे। जी, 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 बिल्कुल।
इसके अलावा हम
बिल्कुल, और आजकल तो सोशल मीडिया का ज़माना है सर, अ, मीडिया पर भी अगर हम अ, देख सकते हैं, सारे जो इन्फॉर्मेशंस हैं सीआईपी के बारे में वो सारे अवेलेबल हैं।
हाँ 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 सारे आप गूगल पे हैं, आप फेसबुक पे हैं, ट्विटर पे हैं, यूट्यूब पे हैं, इंस्टाग्राम पे हैं, सब जगह में हैं, सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से
जी, जी, बिल्कुल। मतलब कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए सीआईपी के बारे में तो वो जाकर इन मीडिया पर आसानी से उपलब्ध है और देख सकते हैं कि कहाँ पर हम अपनी बातें रख सकते हैं।
आसानी से उपलब्ध है।
अगर सर अ, मतलब इस तरह की समस्याओं का निदान हम शुरुआत में ही ना करें तो आगे चलकर क्या ये अ, बहुत ज़्यादा गंभीर भी हो सकते हैं?
बिल्कुल आपने सही बताया, क्योंकि अगर शुरुआत में ही इसका हल या निदान नहीं किया जाए तो आगे चल के समस्या गंभीर रूप ले, लेता है आमतौर पे।
जी, जी।
और इशू क्या होता है जे अगर इलाज भी उतना कारगर नहीं होता है, शुरुआती तौर पे अगर इलाज हो जाए तो बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है।
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
और इनफैक्ट कई लोग होते हैं जो एकदम हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाते हैं, मतलब उनको देख के कोई नहीं बता सकता है जी इनको कभी कुछ हुआ था।
हम्म। कुछ हुआ था, जी।
हाँ, तो हम आप जैसा बिल्कुल नॉर्मल हो जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और दूसरी बात है वही चीज़ अगर डिले होता है तो उसमें पूरा ठीक होने का संभावना कम हो जाता है।
हम्म। जी।
और सबसे ज़्यादा जो गंभीर समस्या इसके साथ जुड़ा हुआ है वो है आत्महत्या का।
हाँ।
तो अगर शुरुआती तौर पे ही अगर ये एड्रेस ना हो तो इसका रिस्क काफ़ी हद तक बढ़ जाता है,
हम्म। बिल्कुल। और आज तो सर जो हम समाचारों में आए दिन सुनते रहते हैं, देखते रहते हैं, आत्महत्या के जो केसेस हैं वो किस तरह से बढ़ते जा रहे हैं, चाहे वो किसी भी उम्र में देखी जा रही है ये।
बढ़ते जा
जी।
तो अभी देखिए हमारे यहाँ हमारे यहाँ मतलब विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस था जो टेंथ ऑफ सितंबर को था और आगे चल के टेंथ ऑफ अक्टूबर को है वर्ल्ड विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस, world mentalhealth day है।
बिल्कुल। जी, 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 बिल्कुल। वर्ल्ड mentalhealth day, जी। हम्म।
तो ये जो पीरियड है टेंथ सितंबर से लेके टेंथ अक्टूबर, ये जो पूरा माह है इसको हम लोग मानसिक स्वास्थ्य का जागरूकता माह के रूप में मनाते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ। अच्छा। जी, जी, जी।
हाँ, पूरा विश्व भर में मनाया जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो ये दो बड़ा इम्पोर्टेंट डे है, ये खाली उस दिन मनाने का बात नहीं है, मनाना तो साल भर है।
साल भर है, जी।
हाँ, और हाँ,
लेकिन एक खास अवसर हम चुनते हैं कि उस विशेष पीरियड में हम लोगों को जागरूक कर सके। तो क्या कुछ होता है सर इस दौरान 10 सितंबर से लेकर 10 अक्टूबर तक?
या जैसे मैंने पहले बात कर, कर रहा था, हमने कई सारे कार्यक्रम करते हैं।
हाँ, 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 हाँ। हम्म।
इनफैक्ट हमने हम लोगों ने एक नेशनल सीएमई कराया था नाइनटीन्थ को, तो उसमें सारे जो विशेषज्ञ हैं इस फील्ड में जो सुसाइड प्रिवेंशन को लेके ही काम करते हैं, जैसे हमारे यहाँ ऑस्ट्रेलिया से प्रोफेसर हेलेन हारमन आए थे और फिर चेन्नई से डॉक्टर लक्ष्मी विजय कुमार जो पूरा एकदम लाइफ अपना डिवोट कर दी हैं इसमें।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, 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 हम्म। अच्छा।
वहाँ एक ऑर्गेनाइजेशन है नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन स्नेहा बोल के, जो खूब बहुत सक्सेसफुली रन करता है, वर्ल्ड रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशन है।
हम्म, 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 हम्म। जी, जी, जी।
उन्होंने काफ़ी लाइफ सेव किए हैं, मतलब जो लोग एक्यूटली एक्टिवली सुइसाइडल हैं उनको उनका लाइफ बचाए हैं वो लोग।
वह, हाँ, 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 मतलब उनको उनका विचार को बदला है।
हाँ, काउंसलिंग कर कर के वो लोगों ने हेल्पलाइन के द्वारा काफ़ी लाइफ सेव किए हैं।
जी। हम्म। मतलब इससे हम समझ सकते हैं सर कि ये जो mentalhealth की हम बात कर रहे हैं, ये न सिर्फ हमारे राज्य में, देश में, बल्कि विश्व भर में भी ये अ, मतलब बहुत ज़्यादा आज के समय में देखी जा रही है इसकी जो समस्या है। तो वर्ल्ड लेवल लेवल पर भी अगर हम बात करें सर, तो मानसिक स्वास्थ्य के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए, रोगों से बचने के लिए कुछ चल रहे हैं क्या आए दिन, मतलब आने वाले दिनों में कुछ नया मिलेगा हमें?
हाँ बिल्कुल, अगर विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस का जो मैंने बात किया टेंथ अक्टूबर को, तो उस पे भी इस बार का जो थीम है जे mentalhealth and wellbeing for all,
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो मतलब ये फोकस सबके लिए किया गया है।
हम्म, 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 हम्म।
और एक बहुत खुशी की बात है जे पहली बार हमारा जो यूनियन बजट इस साल का पेश हुआ ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर द्वारा, निर्मला सीतारमन जी के द्वारा, पहली बार इसमें अलग से mentalhealth का जिक्र है और इसमें अलग से फंडिंग है।
जी, जी, जी। हम्म। आ।
और ये टेंथ अक्टूबर को हम लोग पूरा नेशन वाइड एक टेली मानस
अच्छा।
लॉन्च करने जा रहे हैं, टेली mentalhealth प्रोग्राम।
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा।
तो एक नेशनल हेल्पलाइन नंबर होगा जिसमें जो मेन इंस्टीट्यूट जो है वो निम्हांस बेंगलोर का होगा और पूरा देश भर में 23 मेंटरिंग इंस्टीट्यूट होगा, जिसमें हमारा इंस्टीट्यूट भी है, केंद्रीय मानस चिकित्सा सीआईपी भी है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा। जी, जी, जी। जी। हम्म, हम्म।
और हम लोगों को जिम्मेदारी मिला है कि जो पूरा झारखंड राज्य का जो टेलीमानस सेल बनेगा वो हमारे यहाँ ही बन रहा है और उसको हमको मेंटरिंग करना है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
और प्लस हमें जो नेबरिंग सिक्स स्टेट्स है, जैसे कि बिहार, झारखंड के अलावा बिहार हो गया, उड़ीसा हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, तो ये जो छः नेबरिंग स्टेट्स है इनको हमको रीजनल कोऑर्डिनेशन सेंटर के तौर पे काम करना है।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ।
तो ये बहुत बड़ा एक प्लानिंग है जे, क्योंकि देखिए बेसिकली आपका कमी कहाँ पर रह जा रहा है, डिमांड और सप्लाई में कमी रह जा रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
डिमांड ज़्यादा है mentalhealth, खास तौर पे अगर आप कोविड का बात करें, कोविड के दौरान या कोविड के बाद खास तौर पे अगर जो कॉमन मेंटल इलनेस का बात मैंने कर रहा था, उसमें लगभग 25% का बढ़ोतरी हो गया है, मतलब केसेस बढ़ गया है एंजाइटी और डिप्रेशन का।
हाँ। हम्म, हम्म। बिल्कुल, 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 बिल्कुल। पोस्ट कोविड तो बहुत सारे ऐसे अ, सर आप तो देखते ही होंगे।
हाँ, और, और जो mentalhealth प्रोफेशनल्स है उसका काफ़ी कमी है हमारे देश में, पूरे विश्व भर में कमी है, हमारे देश में खास तौर पे ज़्यादा कमी है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, जी।
तो ये गैप जो है इसको ब्रिज करने के लिए ये प्रयास है जे कम से कम टेली काउंसलिंग के द्वारा हम लोग काफ़ी लोगों तक रीच कर पाए, इंटीरियर तक, रूरल एरिया तक, विलेज तक हम लोग रीच कर पाए, क्योंकि आज के दिन में एक टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट के वजह से ये संभव है।
हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। मत जी, जी, जी। इसका लाभ तो हमें लेना ही चाहिए।
हाँ, लगभग सभी के पास आज के दिन में स्मार्टफोन है, एंड्रॉयड फ़ोन है, तो उसके द्वारा हम लोग पहुंच सकते हैं उन तक, वो हमें हम तक पहुंच सकते हैं।
जी। बिल्कुल, हाँ। हम्म, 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 हम्म। हाँ, बिल्कुल।
तो ये जो प्लानिंग है, जो हर स्टेट में कम से कम एक टेलीमानस सेल बनेगा और जो बड़ा स्टेट है उसमें तो दो तीन भी सेल बनेगा।
हाँ, हाँ, हाँ। कई भी बन सकते हैं, जी।
और इसका पॉपुलेशन का आधार रखा गया है जो पाँच करोड़ पॉपुलेशन या उससे अधिक इसके लिए, और जो 20 लाख से अधिक जहाँ पॉपुलेशन है उसके लिए स्टाफ ज़्यादा प्रोवाइड होगा और 20 लाख से कम वाले के लिए थोड़ा स्टाफ कम प्रोवाइड होगा।
उस पर एक रहेगा। हम्म। हम्म। हम्म।
इस तरह से पूरा प्लानिंग है, जहाँ काउंसलर होंगे, उसके बाद विशेषज्ञ होंगे, उसमें साइकियाट्रिस्ट होंगे, साइकोलॉजिस्ट होंगे, साइकियाट्रिक सोशल वर्कर होंगे, साइकियाट्रिक नर्स होंगे, फिर सीनियर विशेषज्ञ होंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस तरह से थ्री टायर लेवल का प्लानिंग है।
मतलब ये है कि अ, जी, जी, बिल्कुल। मतलब आने वाले दिनों में एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म जो है वो अ, मानसिक रोग के लिए, मानसिक स्वास्थ्य के लिए अ, हम सबको मिलने वाला है।
तो तो यस हम्म
और जो परेशानियां जो हैं अभी अ, लोग पहुंच नहीं पाते हैं या डॉक्टर नहीं पहुंच पाते हैं रोगी तक, वो जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाएंगी।
हम्म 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 हम्म
अ, बहुत सारा काम जो है सर आपके द्वारा भी किया जा रहा है, तो सीआईपी में किस तरह की व्यवस्था है, हम ये भी जानना चाहेंगे कि लोग अगर जाना चाहें या फिर आपसे काउंसलिंग करके वहाँ पर रहना चाहें तो क्या वहाँ पे रह के ही वो इलाज कराना पड़ता है या फिर ऐसे भी हो जाता है?
देखिए, सीआईपी में जो बाह्य विभाग है, जो ओपीडी है, आउट पेशेंट डिपार्टमेंट है, वो निःशुल्क है, मतलब कोई पैसा नहीं लगता है, तो कोई भी आ सकता है।
हम्म। कोई पैसा नहीं।
बस खाली उसके साथ एक पहचान पत्र होना चाहिए, जिसको हम लोग आमतौर पे आज के दिन में आधार कार्ड बोलते हैं।
हम्म, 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 हम्म। हाँ।
तो वो लेके आए और वो रजिस्ट्रेशन कराएँ, और रजिस्ट्रेशन कराने के बाद कोई डॉक्टर या साइकोलॉजिस्ट या स्टूडेंट उनको पहले डिटेल हिस्ट्री लेते हैं, उसके बाद कोई सीनियर से उनका केस डिस्कशन होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
डिस्कशन के बाद ये डिसीज़न लिया जाता है कि किसको एडमिशन का ज़रूरत है और किसको ओपीडी लेवल पे ट्रीटमेंट हो सकता है।
हाँ। जी, जी।
अब ओपीडी लेवल का ट्रीटमेंट भी जो है वो दो तरह का है। किसी किसी को खाली काउंसलिंग के द्वारा ही ठीक हो सकते हैं, कोई कोई जिसमें मेडिसिन का ज़रूरत नहीं है, और जिसमें मेडिसिन का ज़रूरत है उसमें मेडिसिन लिखा जाता है।
हाँ। हाँ, हाँ।
और कई केसेस में दोनों चीज़ किया जाता है, मेडिसिन भी दिया जाता है और साथ में काउंसलिंग भी किया जाता है।
हाँ। और एडमिशन भी होता है। जी, जी।
और एडमिशन एक्चुअली बहुत कम लोगों को ज़रूरत पड़ता है, ज़्यादातर लोगों को ऐसे ही ठीक हो जाते हैं, काउंसलिंग के द्वारा ठीक हो सकते हैं।
अच्छा, अच्छा। काउंसलिंग और मेडिसिन से। जी।
कोई लोग अगर आके नंबर लगाने में दिक्कत है या रजिस्ट्रेशन कराने में दिक्कत है तो उसलिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन सिस्टम भी अवेलेबल है, तो उसके द्वारा भी कोई अपने आप को रजिस्टर करा सकता है।
ऑनलाइन भी है। हम्म, हम्म।
और हम लोगों ने ख़ास तौर पे ये कोविड के दौरान 2020 से लेके हम लोगों ने टेली काउंसलिंग भी हम लोग चला रहे हैं, टेली कंसल्टेशन भी चला रहे हैं।
हाँ, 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 हाँ। जी। हाँ, हाँ।
ख़ास तौर पे हम लोग जो लोग हमसे पहले दिखा चुके हैं वो अगर हम हमसे कांटेक्ट करें जो हम कोई कारणवश नहीं आ पा रहे हैं तो हमको टेली कंसल्टेशन दिया जाए, तो हम लोग उनको अपॉइंटमेंट फिक्स करके टेली कंसल्टेशन भी प्रोवाइड करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं है। जी। जी बिल्कुल। तो इसमें जो इलाज जैसे मानसिक स्वास्थ्य की हम बात कर रहे हैं, तो ऐसे आप लोगों को जैसे हम लोग शरीर के लिए कहते हैं कि ये एक्सरसाइज कीजिए, इस तरह का खान-पान हो, इस तरह का व्यवहार हो, मानसिक स्वास्थ्य को सही रखने के लिए आप किस तरह की सलाह देंगे?
देखिए, बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, लेकिन लोगों को ना जाने क्यों जानकारी का कमी के वजह से या लोगों को काफ़ी भारी लगता है, लोगों को भारी लगता है।
ध्यान नहीं देते हैं, उसके इम्पोर्टेंस नहीं समझते हैं।
हाँ हाँ, कुछ बेसिक सिंपल टिप्स है।
जी।
जैसे सबसे पहले है आपको एक हेल्दी डाइट का ज़रूरत है। आज के दिन में बहुत उसका प्रॉब्लम हो गया है,
हम्म। मतलब हेल्दी डाइट हमारे मन के लिए भी बहुत ज़रूरी है, ना सिर्फ पूरे शरीर के लिए।
बहुत ज़रूरी या क्योंकि लोगों के आजकल पता नहीं, लोगों के पास समय नहीं है, लोगों को लगता है फास्ट फूड है, रेडी टू ईट फूड है, उस तरह से ही लोग ये ये बहुत हानिकारक होता है लॉन्ग टर्म में।
जी। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ। जी, जी।
कभी काल फॉर ए ब्रेक आप कर सकते हैं, बट रेगुलर रेगुलर इस्तेमाल नहीं।
हाँ, हाँ, लेकिन रेगुलरली नहीं। जी।
तो उसमें जो हम लोग पौष्टिक आहार का बात करते हैं, बैलेंस डाइट का बात करते हैं, उसमें हर इंग्रेडिएंट्स होना ज़रूरी है।
हम्म। जी। हम्म।
और ख़ास तौर पे जो सीजनल चीज़ है उसका इस्तेमाल होना ज़रूरी है। हम लोग उसको इग्नोर करते हैं और जो लोकली अवेलेबल चीज़ है उसको भी हम लोग इग्नोर करते हैं, क्योंकि उसका न्यूट्रिशस वैल्यू रहता है और ख़ास तौर पे वहाँ के लिए जिस तरह का एनवायरनमेंट है, जिस तरह का वेदर क्लाइमेट है, उसके लिए वो काफ़ी कारगर, काफ़ी उपयोगी रहता है।
इग्नोर करते हैं। हुँ। हुँ, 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 हुँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
ये एक पहला स्टेप हुआ।
जी, जी, बिल्कुल।
दूसरा स्टेप ये है कि आपको एक अच्छी नींद का ज़रूरत है।
हाँ।
तो इसका भी कई लोगों में लोगों में इतना व्यस्तता बढ़ गया है और ख़ास तौर पे सोशल मीडिया के चक्कर में लोग तो रात रात भर जाग जा रहे हैं, सुबह जाके सोते हैं, दोपहर में जागते हैं, पूरा रूटीन ही डिस्टर्ब हो गया है।
बिल्कुल, बिल्कुल, नींद की कमी। <laughs> जी, जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, वो रूटीन खराब है।
तो आपको छः से आठ घंटा का नींद का एकदम ज़रूरत है। हम्म।
पर्याप्त नींद होनी चाहिए।
और तीसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो आपको किसी भी तरह का रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी, ज़्यादा देर का नहीं, आधा घंटा का। किसी को अगर लगता है कि आधा घंटा भी मेरे लिए निकालना संभव नहीं है, मुश्किल नहीं है, तो वो एक बार में नहीं निकाल सकते हैं, दो बार में, तीन बार में, दस मिनट करके, पंद्रह मिनट करके, टोटल जोड़ के आधा घंटा हो जाए, उस पर भी काम चलेगा।
हुँ, हुँ, हुँ। हाँ, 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 हाँ।
कुछ नहीं करना है, खाली थोड़ा ब्रिस्क वॉक, आसपास में मोहल्ला में थोड़ा सा टहले घूमे, थोड़ा कस के टहले, शरीर से थोड़ा पसीना निकले।
हुँ, हुँ, हुँ।
अगर वो भी किसी के लिए संभव नहीं है तो घर के अंदर ही टहले, ना?
हाँ, हाँ, हाँ। जी।
या जिसके पास वो घर के अंदर आजकल लोग तो जिम वगैरह लगा लेते हैं, ट्रेडमिल लगा लेते हैं, उसमें करें।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी, जी।
जैसे भी हो, आधा घंटा कम से कम समय निकाले फिजिकल एक्टिविटी एक्सरसाइज के लिए। एक्सरसाइज करेंगे तो आपका शरीर भी ठीक रहेगा और शरीर के साथ मन भी ठीक रहेगा, क्योंकि एक्सरसाइज से क्या होता है, जो हमारे अंदर ब्रेन में जो केमिकल्स होते हैं, जिसको हम लोग न्यूरोट्रांसमीटर बोलते हैं, वो सब रिलीज होता है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो वो रिलीज होता है तो मतलब हमको ऊर्जा मिलता है, एक पॉजिटिव एनर्जी मिलता है।
हाँ, हाँ। जी, जी, जी।
तो इतना इम्पोर्टेंट चीज़ है। और चीज़ इम्पोर्टेंट क्या है जी, हम लोग कुछ एक्टिविटी ऐसा करें जो हमें अच्छा लगता है, कुछ टाइम हम सेल्फ के लिए निकले निकालें।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
चाहे किसी को कुकिंग अच्छा लगता है वो कुकिंग करे, किसी को सिंगिंग अच्छा लगता है वो सिंगिंग, किसी को पेंटिंग अच्छा लगता है पेंटिंग करे, किसी को गार्डनिंग अच्छा लगता है, जैसे भी हो, जो भी आपको अच्छा लगता है उसके लिए वो थोड़ा समय आप ज़रूर दें।
हाँ, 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 हाँ। हाँ। जी, जी, जी। मतलब अपनी रुचि का हुँ।
और थोड़ा सा लोगों से जुड़ने का प्रयास करें दिन भर में कोई एक पर्टिकुलर समय में, तो वो लोगों के बीच रहेंगे, लोगों से जुड़े हुए रहेंगे, तो आप मानसिक स्तर पे तंदुरुस्त रहेंगे और आपको मानसिक परेशानी होने का संभावना काफ़ी हद तक कम हो जाएगा।
बिल्कुल। बहुत-बहुत, बहुत-बहुत अच्छी और बहुत ही महत्वपूर्ण अ, बातें सर आपके माध्यम से लोगों के बीच आई हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि अगर लोग इन पर ध्यान देंगे तो बिल्कुल अ, स्वस्थ शरीर रहेगा, स्वस्थ मन रहेगा और पूरा जो अ, जीवन है, पूरी ज़िंदगी जो है अ, लोग बिल्कुल अ, स्वस्थ बनकर ही अपने जीवन को बिल्कुल खुशमय और आनंदमय बना सकते हैं। तो बहुत अच्छी जानकारी के लिए आपका बहुत-बहुत हम धन्यवाद करते हैं सर। लेकिन चलते-चलते अ, दशहरे की, विजयदशमी की शुभकामनाएँ हम अ, लोगों को अ, देना चाहते हैं। बहुत-बहुत बधाई और शुभकामनाएँ दशहरे की और सर आपको भी बहुत-बहुत बधाई और शुभकामनाएँ दशहरे के लिए। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद आपको भी, आप सबको।
और आप सभी दर्शकों को भी अ, बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।